Hello lovely friends, welcome back to my channel Sia's world. Friends, आज मैं इतनी ज़्यादा खुश हूँ ना, मैं आपको बता नहीं सकती, because ये जो मैंने प्रोडक्ट बाय किया है इसे मैं कम से कम एक डेढ़ साल से बाय करने का सोच रही थी, लेकिन फाइनली फ्रेंड्स मैंने इसे बाय कर लिया है। तो आज मैं इसकी UNBOXING आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। मैंने इसे ओपन नहीं किया था because मैं चाहती थी कि मैं आपके सामने ही इसे ओपन करूँ। तो फ्रेंड्स इसे मैंने ओपन करना शुरू कर दिया है। फ्रेंड्स ये जो प्रोडक्ट है काफ़ी हाई प्रोडक्ट है, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है ऐसा मैंने सुना है। तो मैं चाहती थी कि इसे मैं ज़रूर ट्राई करूं एंड इसका जो रिव्यू है आपके साथ ज़रूर शेयर करूं, because जो हाई प्रोडक्ट्स होते हैं अगर हम उसे बाय करना चाहते हैं तो उसका रिव्यू हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहता है। तो फ्रेंड्स इसलिए मैंने इस प्रोडक्ट को बाय किया है। एंड आप देख सकते हैं जब मैंने बॉक्स ओपन किया तो फ्रेंड्स ये मेरा बॉक्स ना थोड़ा सा क्रश्ड था, तो मुझे थोड़ा सा ना डर सा लगा कि कहीं अंदर से मेरे प्रोडक्ट्स तो अभी नहीं ख़राब हो गए। तो फ्रेंड्स बट मैंने जब इसे ओपन किया तो सब ओके ही था। फ्रेंड्स NYKAA पर जो हाई एंड ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स होते हैं वो आपको इस तरह से ब्लैक बॉक्स में ही रिसीव होते हैं। लास्ट टाइम मैंने जब हुडा ब्यूटी का आई शेडो पैलेट मंगवाया था तो वो मुझे इन्होंने सिंपल बॉक्स में भेजा था। तो मैंने इनको मैसेज किया कि मुझे आपने ये वाला जो पैलेट है ये इस बॉक्स में क्यों भेजा है, तो उन्होंने फिर मुझे यही रिप्लाई किया था कि आपने अदर ब्रांड्स के भी प्रोडक्ट्स मंगवाए थे तो इसलिए हमने आपको उसके साथ भेज दिया। तो फ्रेंड्स NYKAA के लक्स स्टोर से आप कुछ भी बाय करते हैं तो इसी तरह से आपको ब्लैक बॉक्स में ही रिसीव होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से पैकेजिंग की हुई है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं मैं इसकी पीछे वाली जो पैकेजिंग है वो भी ओपन कर रही हूँ। एंड फ्रेंड्स इस बार मैंने क्या मंगवाया है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर इन्होंने और अच्छे तरीके से अंदर से भी इसकी पैकेजिंग की हुई है ताकि जो प्रोडक्ट है वो डैमेज ना हो। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने कौन से ब्रांड के प्रोडक्ट्स मंगवाए हैं, आपको थोड़ा सा तो अब विजिबल हो गया होगा। एंड चलो मैं इसे भी ओपन कर लेती हूँ क्योंकि ये काफ़ी टाइट पैकेजिंग है, इसे इस तरह से मैं निकाल नहीं सकती। तो फ्रेंड्स ये मेरा फेवरेट फेवरेट वाला प्रोडक्ट है। जो हुडा ब्यूटी का आई शेडो पैलेट है उसका रिव्यू भी फ्रेंड्स जल्द आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। एंड इन प्रोडक्ट्स में भी फ्रेंड्स आप बताइएगा कि मैं किसका रिव्यू पहले आपके साथ शेयर करूँ। आप जिस प्रोडक्ट का भी रिव्यू कहेंगे मैं उसका रिव्यू आपके सामने पहले शेयर करूँगी। तो ये है फ्रेंड्स MAC के प्रोडक्ट्स। तो आप देख सकते हैं मैंने MAC का जो प्रोडक्ट मंगवाया है वो फर्स्ट प्रोडक्ट है फ्रेंड्स ये MAC का फिक्स प्रेप प्लस प्राइम। तो ये मैंने मैजिक रेडियंस में मंगवाया है because ये इनका न्यू लॉन्च प्रोडक्ट था। और फ्रेंड्स सबसे ज़्यादा जो प्राइस थी वो इसी की थी। ये इसकी जो एमआरपी है वो ट्वेंटी वन हंड्रेड है। एंड फ्रेंड्स मुझे ये ट्वेंटी वन हंड्रेड का तो नहीं मिला, मैं सच्ची बताऊं तो मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी मुझे कितने का मिला। और साथ में फ्रेंड्स ये मुझे फ्री सैंपल, जैसे कि आपको पता ही होगा कि इनके पिंक फ्राइडे सेल में सैम्पल्स मिल रहे थे। और साथ में फ्रेंड्स ये है इनका हाइलाइटर, इसका रिव्यू भी फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी।
तो फ्रेंड्स मैंने जैसे ही प्रोडक्ट्स ओपन किए तो सबसे पहले काम मैंने यही किया कि मैं इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है और एक्सपायरी डेट है वो चेक करूँ। बिकॉज़ मुझे यही था कि मुझे ये प्रोडक्ट्स जो हैं वो कम से कम दो साल तक तो यूज़ करने ही करने हैं। बिकॉज़ आपको पता ही फ्रेंड्स कि इतने ज़्यादा कॉस्टली प्रोडक्ट्स होते हैं ये वाले और कम से कम दो साल तक तो फ्रेंड्स ये चलने ही चाहिए। एंड ये है फ्रेंड्स मेरा studio fix powder plus foundation जिसे मैं काफ़ी देर से बाय करना चाह रही थी। इसकी भी फ्रेंड्स मैं रिव्यू वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी। एंड मैंने जो शेड मंगवाया है वो है N C thirty and friends इसकी एम आर पी तो आपको पता ही होगी ट्वेंटी नाइन हंड्रेड लेकिन फ्रेंड्स ये भी मुझे ट्वेंटी नाइन हंड्रेड का नहीं मिला, ये मुझे कितने का मिला है उसके लिए फ्रेंड्स आपको मेरी आने वाली videos देखनी होंगी। तो फ्रेंड्स इस तरह से मेरे पास ये फोर प्रोडक्ट्स आए हैं, जो कि एक है पाउडर प्लस फाउंडेशन, एक है इनका हाईलाइटर, एक है फ्रेंड्स इनकी स्ट्रॉब क्रीम जो कि पिंक लाइट में है और साथ ही प्रेप प्लस प्राइम। तो फ्रेंड्स इन चारों का रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको किस प्रोडक्ट का जो रिव्यू है वो पहले देखना है, मैं उसके अकॉर्डिंग ही फ्रेंड्स आपके साथ रिव्यूज़ शेयर करूंगी। एंड फ्रेंड्स ये मेरा ड्रीम कम ट्रू वाला बाय है इस बार, क्योंकि MAC को मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी बाय करने का। चलो हुडा के तो आई शेडो पैलेट्स थे जो कि काफ़ी फेमस थे, तो मैंने वो पैलेट बाय कर लिया हुआ है। लेकिन MAC का ये studio fix powder plus foundation भी फ्रेंड्स मेरा एक कह लीजिए कि आ, मेरी एक विश थी कि मैं इसे ज़रूर बाय करूं, लेकिन इतना कॉस्टली होने के कारण मैं इसे बाय नहीं कर पा रही थी। लेकिन फ्रेंड्स अब मैं इसे बाय कर चुकी हूं, तो इन चारों का रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स अब मैं बताने जा रही हूँ हमारे गिव अवे का आज का कोड। तो हमारा आज का कोड रहेगा MAC PRODUCTS। सो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए या यूज़फुल लगे तो लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and also press the bell icon button, जिससे मेरे आने वाली videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं फ्रेंड्स हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends, bye bye.